Hello everyone, welcome and welcome back to my channel the Explorezilla. जैसे कि आप सभी स्टूडेंट्स को पता है कि जिन्होंने भी अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया था St.Xavie's College Ranchi में, उनका सिलेक्शन लिस्ट आउट हो गया है और वो उनकी ऑफिशियल साइट पर उन्हें मिल जाएगा। admission की सारी प्रोसेस ऑनलाइन होने वाली है, आपको कॉलेज विजिट करके डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं करना पड़ेगा। बजाय इसके जो लिंक प्रोवाइडेड है आपके सब्जेक्ट के कट ऑफ लिस्ट वाले नोटिस पेज पर, वहाँ आपको जाकर अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट अपलोड से लेकर उसकी वेरिफिकेशन एंड पेमेंट सब कुछ इस बार 2022 में ऑनलाइन कर दिया गया है। admission की लास्ट डेट ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त है, तो उससे पहले आप जाकर अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर दीजिए अगर आपका सिलेक्शन लिस्ट में नाम आया है तो। बात करें अब उनकी जिनका नाम फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट में नहीं आया है, क्या आपका नाम सेकंड लिस्ट में आएगा, आपको वेट करना चाहिए या नहीं? तो आपको यहाँ पर मैं स्क्रीन पर दिखा रही हूँ कट ऑफ लिस्ट। ये इस साल की cut off list for UG courses है। कट ऑफ मार्क्स आपके हुए एंट्रेंस टेस्ट के मुताबिक है, आपने एंट्रेंस में जितना स्कोर किया है ये लिस्ट उस पर बेस्ड है। यानी अगर आपका मार्क्स आपके दिए गए सब्जेक्ट और क्राइटेरिया को मैच कर रहा है तो आपका जो नाम है वो आपको first. For example B com accounts जो C B S E I C C board से हैं, उनका बी ए कॉम में अगर वो बी सी वन से बिलोंग कर रहे हैं तो उनका 162 मार्क्स आना चाहिए। अगर 162 से ज़्यादा है तो उनका सिलेक्शन हो गया है फर्स्ट लिस्ट में, और अगर वो बी सी टू से बिलोंग करते हैं तो उनका 168 मार्क्स आना चाहिए, और अगर वो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनका 174 मार्क्स टोटल आना चाहिए। अब जिनका भी ये मार्क्स का लिमिट टच नहीं हुआ है, या अगर आपको लगता है कि टच हो भी गया हो लेकिन इस बार फर्स्ट लिस्ट में नाम नहीं आया है, तो बेशक आपका नाम सेकंड लिस्ट में ज़रूर से ज़रूर आएगा। और अगर आपका मार्क्स दिए गए कट ऑफ से 10 नंबर पहले या 15 पहले तक अगर आप एक्सपेक्ट करते हैं तो आपका मार्क्स एक्सपेक्टेड अगर कट ऑफ लिस्ट क्राइटेरिया को मीट करता है या उससे 10 नंबर या 15 नंबर पहले आया है, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो आपका सेकेंड लिस्ट में आने का चांस है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ आप बीबीए का मार्क्स देखेंगे तो यहाँ पे जनरल कैटेगरी का मार्क्स जो कट ऑफ मार्क्स है वो 120 है। अगर आपका 120 से ज़्यादा आया हो तो आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया है, लेकिन अगर आपका 120 से लेकर 110 या 105 के बीच का कोई रेंज हो तो सेकंड लिस्ट में आने का आपका चांस 90 टू 95% बढ़ गया है। अब बात यह है कि सेकंड लिस्ट आगे कब तक, आपको सेकंड लिस्ट जो है वो भी ऑलमोस्ट ट्वेंटी फिफ्थ तक admission का डेट है। अब ट्वेंटी फिफ्थ को लोग लास्ट admission लेंगे और तब जाकर आपका हो सकता है सितंबर फर्स्ट वीक तक आपकी जो सेकंड लिस्ट है वो आउट कर दिया जाएगा। सो आप वेट कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपका नाम आ सकता है, आपका एंट्रेंस एग्जाम अच्छा गया है, नहीं तो फिर अगर आपके पास कोई और दूसरा ऑप्शन है तो आप वहाँ भी जाकर admission ले सकते हैं, क्योंकि थर्ड प्रोविजनल लिस्ट की आउट होने की चांसेस कम होती है। सो, इस नोटिस में बस इतना ही था। अगर कोई भी क्वेरी और डाउट हो तो feel free to comment down and ask me. Till then bye bye, take care and keep watching the Explorezilla.